2024 के लोकसभा चुनाव में एनडीए गठबंधन ने OmPrakashRajbhar को शामिल करके गलती की या फिर OmPrakashRajbhar ने अपने बेटे अरविंद राजभर को घोसी लोकसभा चुनाव सीट से उम्मीदवार बनाकर गलती की। दोस्तों, यहाँ पर दोनों पर दांव उल्टा पड़ता हुआ नजर आ रहा है। OmPrakashRajbhar भी अपने आप को बुरा फंसा हुआ महसूस कर रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के एनडीए गठबंधन में जाकर के, और खुद भारतीय जनता पार्टी के भी गले में एक फांसी लगी हुई है। हम आपको बताते चले दोस्तों कि लोकसभा जो का जो घोसी क्षेत्र है, घोसी के रेलवे स्टेशन से लगा करके और मुख्य बाजार तक उज्जवल मिश्रा के नेतृत्व में सैकड़ों भारतीय जनता पार्टी के युवाओं ने, कार्यकर्ताओं ने एक प्रदर्शन किया और उस प्रदर्शन में नारे लगाए, Yogi Modi से बैर नहीं, राजभर तेरी खैर नहीं, और यहाँ तक कि OmPrakashRajbhar मुर्दाबाद के नारे भी खुलेआम वहाँ पर लगे। अब आप सोच में पड़ गए होंगे दोस्तों आप कि भारतीय जनता पार्टी के गठबंधन में ही है OmPrakashRajbhar और उनके बेटे हैं वहाँ से लोकसभा के प्रत्याशी, और भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता उनका कर रहे हैं विरोध। ये कैसे संभव हुआ? ये संभव हुआ OmPrakashRajbhar की एक गलती से, और गलती ये थी कि जैसे ही उन्होंने मंत्री पद संभाला और इसके बाद जब वो माइक पर आए तो सबसे पहले उन्होंने कहा कि देखिए, मेरी हैसियत उत्तर प्रदेश सरकार में दूसरे नंबर पर है, यानी उन्होंने तुरंत अपने आप को Yogi के बाद का नंबर दे डाला। उसके बावजूद भी और भी कुछ विवादित बयान दिए, डीएमएसपी की हैसियत नहीं है कि मेरे से सीधे फ़ोन लगा करके बात करें, इस तरीके के बड़बोलेपन के शिकार पहले से भी रहे हैं OmPrakashRajbhar. अब हुआ क्या कि इसका विरोध तो हो ही रहा था, दूसरा विरोध यहाँ पर यह चालू हुआ कि उज्जवल मिश्रा, जो कि 2019 के लोकसभा चुनाव में प्रचार प्रमुख रहे थे भारतीय जनता पार्टी के, उनके नेतृत्व में सैकड़ों कार्यकर्ताओं ने एक जुलूस निकाला और जुलूस निकाल के लगातार नारेबाजी की। अब यहाँ पर हालांकि जिलाध्यक्ष जो हैं वो नूपुर अग्रवाल, उनका एक बयान आया कि उज्जवल मिश्रा किसी, भारतीय जनता पार्टी में किसी पद पर नहीं है, तो उज्जवल मिश्रा ने भी उनके सवाल के जवाब में ये बात कह डाली कि मैं तो जनसंघ के ज़माने से ही भारतीय जनता पार्टी से जुड़ा हुआ हूँ और OmPrakashRajbhar के बेटे को उसकी औकात चुनाव में दिखा दूंगा। यानी कहीं ना कहीं कि भारतीय जनता पार्टी के खेमे में भी बहुत बड़ी हलचल मची हुई है और हलचल मची हुई है ओम प्रकाश के घर में भी। OmPrakashRajbhar को अब ये सोचने पर मजबूर होना पड़ा है कि मैंने अपने बेटे को यहाँ से उतार करके कोई गलती तो नहीं कर दी, क्योंकि यदि भाजपा के कार्यकर्ता पूरे के पूरे विरोध में है कि OmPrakashRajbhar के बेटे को जीतने नहीं देंगे, तो कहीं ना कहीं ये दाव सही भी हो सकता है। और यदि ऐसा हुआ तो ये बात अलग है कि विपक्ष के उम्मीदवार को जो फ़ायदा मिलेगा मिलेगा, लेकिन कहीं ना कहीं भाजपा की छवि भी बहुत ज़बरदस्त धूमिल होगी, क्योंकि 2014 को यदि छोड़ दिया जाए तो भारतीय जनता पार्टी को एक लंबे समय से घोसी लोकसभा सीट पर कोई बहुत बड़ी सफलता नहीं मिली है और यहाँ तक कि उपचुनाव में क्या रिजल्ट आया ये भी आपने बहुत अच्छे से देखा होगा। आपको बताते चलें कि आखिर एनडीए गठबंधन ने घोसी सीट ही क्यों दी। घोसी सीट इसलिए दी क्योंकि घोसी सीट पर राजभर मतदाताओं का दबदबा है, राजभर मतदाता संख्या में बहुत ज़्यादा है और वही पुराना फार्मूला भाजपा ने अपनाया जो कि 2019 में अपनाया था, और उसी पुराने फार्मूले को अपना करके कि हम राजभरों का वोट ले लेंगे तो कहीं ना कहीं बाकी पिछड़ी जातियों का समर्थन भी राजभर बिरादरी के साथ आएगा। यही सोच करके कि कहीं ना कहीं पिछड़ी जातियों का साथ हमको मिल मिल जाएगा और उसका लाभ भी हमको लोकसभा चुनाव में मिलेगा। इस लालच में ही एनडीए गठबंधन ने OmPrakashRajbhar के बेटे को घोसी से उतारा और अब दाव उल्टा पड़ता हुआ नजर आ रहा है। और उसके पीछे सिर्फ और सिर्फ कारण ये है कि OmPrakashRajbhar जब भी बोलते हैं बहुत उल्टा बोलते हैं, किसी को भी बोलते हैं। हम आपको बताते चलें कि उज्जवल मिश्रा को विरोध में क्यों उतरना पड़ा OmPrakashRajbhar के बेटे के खिलाफ। उज्जवल मिश्रा ने इसलिए विरोध किया क्योंकि 2021 से ही जब ये समाजवादी पार्टी में थे तो लगातार विरोध करते रहे Yogi जी का और Modi जी का, अमित शाह का, और सभी को लगभग वो उल्टा बोलते रहे। एक बार के बयान में उन्होंने आ, Modi और शाह को झूठा बताया था। उन्होंने ये कहा था कि ये लोग आ, मंच से जो है यो, Yogi जी की जो तारीफ़ करते हैं वो गलत गलत है और वो झूठ है। एक कार्यक्रम में आ, अगस्त 2022 में बनारस के एक देहात क्षेत्र में उन्होंने कहा था कि Yogi जी का ललका सांड किसानों को बहुत परेशान करता है, तो उसमें से एक सांड जो है वो गोरखपुर जाएगा और दूसरा सांड गुजरात जाएगा। तो इस तरीके की बातें उज्जवल मिश्रा को आज भी याद हैं और कहीं ना कहीं दिल में चुभी हुई हैं, और यही सब बातें उन्होंने अपने कार्यकर्ताओं को बताई। और कार्यकर्ताओं को जब पुरानी चीज़ों की याद दिलाई गई तो कहीं ना कहीं सारे कार्यकर्ताओं में क्रोध की एक लहर चल पड़ी और उन्होंने इतना बड़ा जुलूस निकाला, खुलेआम राजभर मुर्दाबाद के नारे भी लगाए और खुलेआम वो नारा भी लगाया जो इस समय बहुत चर्चा में है। इस पूरे की पूरी रिपोर्ट पर आप क्या कहेंगे दोस्तों, हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मैं हूं हरिओम श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल UniqueNews1, और यदि आप मुझे फेसबुक पर देख रहे हैं तो आप देख रहे हैं UniqueNews1. बहुत बहुत धन्यवाद।